आई एक और बैतरीन केल्कुलेशन ट्रिक बताओं यह पूरी जो केल्कुलेशन ट्रिक की सीरीज है वैसे तो आपको केल्कुलेशन ट्रिक दूढ़ने पर बफसारी मिल जाएगी लेकिन मैंने कोशिच किये कि आपको केल्कुलेशन ट्रिक तो पता ही लगे जिससे हम थोड़ यार्वी केर्गूलेशन ट्रीक है इसके अंदर 11 से मल्टिप्लिकेशन की एक ट्रिक बताता हूँ पहुत छोटे इस ट्रीक हम लोग बच्मन में क्या करते हो थे किसी भी नंबर को अगर 11 से मल्टिप्लाइब करना हो बहुत एजी है यह माल लीजे 25 को 11 से मल्टिप्लाइब क तो अगर टू डिजिट नंबर को 11 से मल्टिप्लाय करना हो तो बहुत फास्ट है उनका सम उनके बीच में लिग दो बस इसा माल लीजे आपको मल्टिप्लाय करना हो 72 इंटो 11 तो साथ और दो 9 तो आज आएगा 792 का दो करना कुछ भी नहीं है इन दोनों के बीच में इसका सम लिग दे लो है अब इतना सारा कौन दी है 27 x 11 कितना हो जाएगा 297 साथ और दो के बीच में किसी भी नंबर को 11 से मल्टिप्लाय करना है तो आपने ऐसे मल्टिप्लाय कर से खट से क्या करना है करना कुछ भी नहीं है उन दोनों का सम बीच में लिग दो अब माल लिजे कोई बड़ा नंबर आजाए 97 x 11 अब की बार इ अगर माल लिजे इन दोनों का सम 10 से बढ़ा है तो केरी ओवर चला जाएगा नहीं जिदे माल लिजे 78 x 11 तो साच और पंद्रह इनका सम 15 होता है तो सेवने और 15 का बन फाइव तो आ जाएगा 850 इन दोनों का सम बीच में लिग दो सिंगल तीजित आता है तो सीधे लिग द क्या हो जाएगा केरी ओवर एक बार अपर मल्टिप्लाय करने जोरती नहीं सीधे ठीक सा अंसर लिगते हैं तू डिजिट नमबर के परफेक्ट है ठीवी के लिए भी हो सकना लेकिन टू डिजिट के लिए ठीट है अच्छा अब सवाल उटता है सर्के पीछे लॉजिक क्य ऐसे करते हैं एक्स यहां पर एकशाओ य आ जाएगा फिर वा य के निचे जीरो छोड़ देंगे तो यहां पर एक स्वाई आ जाएगा और जम आप इसको जोडेंगे तो हांसर हो जाएगा वाही इस वाली डिजिट क्या बनेगी X प्लिस आध़ और यहां क्या बनेगा तो मैंने वही किया इन दोनों का सम बीच में लिख दिया इन दोनों का सम बीच में लिख दिया बड़िया लग रहा होगा दोस्तों को हैरान कर सकते हैं को भी करो